Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithi. इस वीडियो में हम KVIC की बात करेंगे, हम Khadi and village industries commission के बारे में बात करेंगे। हाल ही में उसने एक प्रोडक्ट निकाला है दिवाली के लिए, high quality muslin fabric mask निकाले हैं, काफ़ी हाई क्वालिटी है इनकी। तो ये न्यूज़ के ज़रिए हम बैकग्राउंड में जाके KVIC की भी बात करेंगे, क्या क्या चैलेंजेस खादी फेस कर रही है, क्या क्या solutions हो सकते हैं और प्रीलिम्स के लिए रिसेंट टाइम में क्या क्या स्कीम्स KVIC लेके आई है। तो कॉम्प्रहेंसिव वीडियो होगा आपका। चलिए शुरू करते हैं। फेस्टिवल सीजन आ रहा है तो खादी ने प्रिंटेड फेस मास्क बनाए हैं प्योर मुस्लिम फैब्रिक के, high quality ultra fine cotton fabric है। सबसे बड़ी बात, ट्रेडिशनल खादी आर्टिशन के द्वारा हैंडमेड तरीके से बनाए गए। सुनने में अच्छा लगता है और जब इसके डीप में जाएंगे तो और भी अच्छा है, क्योंकि सबसे पहले तो जो आर्टिशंस है उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट इससे हो रहा है। दूसरी बात, ये हैंडमेड है तो पोल्यूशन भी बहुत कम होता है। कैसे, मैं आपको आगे बताऊंगा, पहले इस चीज़ को पढ़ लेते हैं एक बार। ये जो मास्क बनाए हैं ये बिल्कुल वॉशेबल, स्किन फ्रेंडली और बायोडिग्रेडेबल और इकोनॉमिकल है। हर पॉकेट्स में ये सूट कर जाते हैं। तो इस तरह की डिज़ाइंस खादी बना रही हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये मास्क है जो खादी ने बनाया है, ठीक है। तो अब आइए हम KVIC की ये जब हम जान लिए हैं कि मास्क बनाए तो और भी इनिशिएटिव के बारे में पढ़ लेते हैं। अभी KVIC ने हाल ही में शूज़ लॉन्च किए तो काफ़ी अच्छे डिज़ाइन के थे। तो अब हम डिटेल में जाते हैं। ये हमारा Telegram चैनल है Achieve IAS का, इसके अंदर मैं मेन शॉर्ट्स डालता रहता हूँ। पिछले कुछ दिनों में 25 अक्टूबर को मैंने खादी ग्राम उद्योग पे चैलेंजेस और solutions डाले, इसमें मैंने स्कीम्स भी डाली थी। तो हम इसको ही अभी स्टडी करने जा रहे हैं। ये आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी, आप इसको Telegram चैनल पे सर्च कर सकते हैं, खादी ग्राम उद्योग। सबसे पहले तो KVIC की हम बात कर लेते हैं प्रीलिम्स के लिए। खादी ग्राम उद्योग स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि ये पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा एस्टेब्लिश की गई है। वो एक्ट है Khadi and village industries commission act 1956। ये याद रखिएगा कि इसकी जो मिनिस्ट्री है वो मिनिस्ट्री है ministry of MSME. Ministry of MSME याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। खादी मतलब क्या, आप सब जानते हैं, जो हाथों के द्वारा बनाया गया कपड़ा, जो हैंड स्पन है, हैंड वुवन क्लॉथ है, वो खादी होता है।
सबसे पहले इंपॉर्टेंस की बात कर लेते हैं खादी की और KVIC की। मिलियंस ऑफ लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने का काम ये करती है। दूसरी चीज़, जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज की घटनाएं होती जा रही हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, खादी इस समय में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। कैसे? इसके प्रोडक्शन में चाहे कोई भी प्रोडक्ट ये बना रहे हो, इलेक्ट्रिसिटी यूज़ नहीं होती है, कंप्लीटली ऑर्गेनिक है, यानी कि जीरो कार्बन फुटप्रिंट है इसका। ये खुद चेयरमैन ने बताया था KVIC के ट्वीट करके, और साथ ही साथ योजना मैगजीन भी आई थी, उसमें भी ये बात लिखी हुई थी। मैंने वेरियस सोर्सेज से ये पॉइंट्स इकट्ठे किए हैं, तो मैं उनके जरिए आपको बता रहा हूँ। इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी इंश्योर होता है, साथ ही साथ जो आर्टिसंस को पैसा मिलता है, इससे इनकम मिलती है, उनसे उनकी पॉवर्टी दूर होने का काम इससे होता है। एक जो पॉवर्टी की साइकिल होती है कि पैसा नहीं था तो शिक्षा नहीं मिली, शिक्षा नहीं मिला तो, अ, अ, नौकरी नहीं लगी, फिर इनकम नहीं आई, फिर वापस उनके बच्चों को शिक्षा नहीं मिली, ऐसे ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। ये जो विशियस साइकिल है पॉवर्टी की, इसको रिमूव करने में काफ़ी काम आता है। तो सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, completely organic zero carbon footprint, याद रखिएगा। चैलेंजेस की बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो स्टॉक बिकता नहीं है जल्दी से। आप सब लोग खुद देख लो कितने लोग आप खादी की चीज़ें खरीदते हो या आप लोगों को कितनी अवेयरनेस है। मैं इतनी तारीफ कर रहा हूँ कि ऑर्गेनिक है और मास्क भी हमने देखा कम्प्लीटली कितना बायोडिग्रेडेबल है, स्किन फ्रेंडली है, हाथों से बनाया हुआ है तो सूट भी कर जाता है और क्वालिटी भी अच्छी है, फिर भी बिकती नहीं है। क्यों? सबसे पहली बात तो खादी का प्रोडक्शन इतना नहीं हो पाता, क्योंकि देखो ऐसा है कि हाथों से जो चीज़ बन रही है लिमिटेड कैपेसिटी होगी ना यार, लिमिटेड प्रोडक्शन होगा। हाँ, तुम एक टाइम पे आके इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल भी कर लोगे, पर इतना प्रोडक्शन तो नहीं हो पाएगा जितनी डिमांड वास्तव में आई जाती है। तो जब सप्लाई नहीं आ पाती तो डिमांड फिर धीरे धीरे कम होने लग जाती है उस चीज़ की। और एक टाइम पर आदमी सोचता है कि ठीक है अब दूसरा प्रोडक्ट ही फिर अपन ले लेते हैं। तो बजटरी रिसोर्सेज पे काफ़ी ज़्यादा रिलायंस रहता है, गवर्नमेंट सपोर्ट करती है, पैसा देती है, तो गवर्नमेंट पे निर्भरता हो जाती है। They depend too much on the government. New market techniques को अडॉप्ट करने में थोड़ा ये पीछे रह जाते हैं। न्यू मार्केट टेक्निक्स मतलब देखो ऐसे तो खादी बहुत आगे बढ़ रहा है, KVIC ने अपनी वेबसाइट भी लॉन्च की है, पर जैसे अमेजोन और फ्लिपकार्ट मार्केटिंग करते हैं, क्या वैसे खादी मार्केटिंग करता है? ये आप लोगों को पता है, आप लोग मार्केट में रहते हो, आपको पता है खादी कितनी अपनी मार्केटिंग कर पाता है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हाई है, ऑफ कोर्स हाई है। जब ह्यूमन उस चीज़ को बना रहे हैं, एक तरफ मशीन्स बना रही है, तो मशीन्स की इनिशियल एस्टेब्लिशमेंट कॉस्ट हाई आती है, धीरे धीरे प्रोडक्शन की कॉस्ट कम हो जाती है, लेकिन इस खादी में ऐसा नहीं होता है। प्रोडक्ट इनोवेशन कम हो रहा है थोड़ा, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एब्सेंट है, है शूज़ ला रहे हैं वो, तरह तरह की चीज़ें ला रहे हैं, आप खुद KVIC की वेबसाइट देख सकते हैं, but still there is a lack of production innovation जितना हमें रिक्वायरमेंट है।
अच्छा, एक बात आपको बता देता हूँ, ये अपने जो नेशनल फ्लैग है इंडिया का, तिरंगा, उसको बनाने का जो राइट है वो सोल राइट KVIC को मिला हुआ है। KVIC और KVIC सर्टिफाइड इंस्टीट्यूशन ही खादी की चीज़ें बना सकते हैं। They are allowed to produce khadi, इसलिए कोई और, अ, इसमें प्रोडक्शन नहीं कर पाता है, तो मोनोपोली हो जाती है। इससे फिर प्राइस, अ, कॉम्पिटिटिव नहीं हो पाती, इनोवेशन नहीं हो पाता। और जो आपका तिरंगा है वो मैं प्रीलिम्स के लिए बता रहा हूँ आपको, कर्नाटका खादी ग्रामोद्योग, अ, संयुक्त संस्थान नाम से एक सर्टिफाइड इंस्टीट्यूशन है कर्नाटका में, तो वहाँ पे आपका नेशनल फ्लैग बनता है, ठीक है। ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है नेशनल फ्लैग बनाने की KVIC की। इसके अलावा खादी की कोई भी चीज़ आप को KVIC के अलावा नहीं बना सकता। तो एंट्री बैरियर जब क्रिएट हो जाता है, आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा कि मोनोपोली जब आती है तो जो कंपनी है, जैसे जियो है, आज जियो की बात, गूगल की बात कर लो, या फिर कोई मारुति सुजुकी की बात कर लो, बेसिकली क्या होती है कि जो कंपनी के पास मोनोपोली होती है वो अपने प्राइसेस को आराम से बढ़ा चढ़ा के रख सकती है, उसको कभी भी प्रेशर नहीं आएगा किसी कंपटीशन के चक्कर में कि प्राइस कम कर दूं। और मार्केट फ्रेंडली सर्टिफिकेशन प्रोसेस नहीं है, मतलब जो सर्टिफिकेशन प्रोसेस होता है वो इतना अडप्टिव नहीं है कि लोग उस चीज़ को मार्केट फ्रेंडली समझ के, और मतलब आप समझ रहे हो ना कि मार्केट में बिकती नहीं है चीज़ें जल्दी सी। और दूसरी बात, कुछ लोगों ने इसका गलत फ़ायदा उठाया, जैसे KVIC को खादी की चीज़ें बनाने में, खादी के जो सर्टिफाइड इंस्टीट्यूशंस हैं, जो KVIC के सर्टिफाइड इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स, टैक्स बेनिफिट्स ये सब मिलता है, सब्सिडी वगैरह। तो कुछ लोग जब इसमें KVIC के द्वारा पार्टिसिपेशन करते हैं, तो जब वो खादी की चीज़ें बनाने लगता है KVIC की परमिशन से, तो वो बेनिफिट्स तो उठा लेते हैं, लेकिन वो रियल में कोई खादी प्रोडक्ट नहीं बनाते हैं। वो केवल पेपर पे दिखा देते हैं कि ये चीज़ें खादी की है, बट ऐसा नहीं होता। अच्छा, एक चीज़ और है, दुकानों पे, कितनी दुकानों पे आपको खादी की चीज़ें मिल जाती है? नहीं मिलती। आपको खादी की चीज़ें खादी के इंस्टीट्यूशंस में ही मिलेंगी। दूसरी बात, अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट से 24 घंटे में आप कभी भी ऑर्डर कर सकते हो। खादी का टाइम 9 से 5 तक ही रहता है, ठीक है। तो मार्केट बैरियर्स हैं, टाइम फ्लेक्सिबल नहीं है, रिटेलर की हर दुकान पे आपको नहीं मिलेगी। दूसरी बात, मैंने आपको क्या बताया, खादी के नाम पे कुछ लोग कुछ और प्रोडक्ट बनाने लग जाते हैं और बेनिफिट सारे उठा लेते हैं और अनऑफिशियल चैनल से ये प्रोडक्ट भेजते रहते हैं। बताते ऐसे हैं जैसे ये खादी का प्रोडक्ट है, पर वो असल में होता नहीं है। सरकार से बेनिफिट्स भी कंटिन्यूसली वो लेते रहते हैं।
आ, खादी फैब्रिक्स मोस्टली अवेलेबल है KVIC सर्टिफाइड स्टोर्स में, तो रिटेलर्स में भी, कोई भी रिटेलर शॉप पे आपको नहीं मिलेगी, रिटेल शॉप पे। तो खादी प्रोडक्ट कंज्यूमर तक पहुंच नहीं पाते हैं अच्छे ढंग से। ऑनलाइन भी आप ऑर्डर करते हो तो अब थोड़ी समस्या हल हुई है कि ऑनलाइन 24 घंटे की वेबसाइट आ गई है, लेकिन उसके लिए भी हर कोई नहीं जानता है ना ऑनलाइन के बारे में, और हर कोई टच करके ही तो चीज़ समझता है क्वालिटी कैसी है। तो जब रिटेल शॉप पे खादी प्रोडक्ट्स मिलेंगे तो कंज्यूमर अवेयरनेस और बढ़ेगी और फिर वो बाइंग प्रोसेस और अच्छा होगा और सच में खरीदारी होगी। तो खादी रिटेल आउटलेट्स की जो टाइमिंग है वो भी 10 से 5 है, चौबीस से, चौबीस घंटे नहीं हो, हो, चौबीस घंटे नहीं होती है, जबकि बड़े-बड़े शहरों में आप देखोगे तो रिटेल शॉप्स रात तक खुली रहती है, तो और शॉपिंग भी लोग फिर बाहर रात में ही करने जाते हैं। अब सजेशंस क्या है इसको इम्प्रूव करने का? सबसे पहले तो खादी के जो प्रोडक्ट्स हैं, जैसे अभी अपने मास्क देखा, बायोडिग्रेडेबल है, स्किन फ्रेंडली है, नेचर को नुकसान नहीं करता है, तो आप इन्वायरमेंटली अगर अवेयर हो तो आप इस चीज़ को जरूर बाय करोगे। आपके पास चॉइस होगी कि एक प्रोडक्ट नेचर को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, एक पहुंचा रहा है, तो आप नेचर को जो नहीं पहुंचा रहा वो लोगे। तो इको फ्रेंडली और नेचुरल प्रोडक्ट जो खादी बना रहा है उसको स्केल अप किया जाए। दूसरी बात, हेरिटेज विलेजेस को डेवलप किया जाए, आइडेंटिफाई किया जाए जहां पे ये चीज़ें बन सकती है, वास्तव में लोग इंटरेस्टेड है या फिर स्किलफुल है या काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं हैं वापस ये प्रोडक्शन बढ़ाने की। सारी एज ग्रुप्स के लिए प्रोडक्ट्स लेके आओ, बच्चे के लिए छोटे छोटे कपड़े, मतलब बच्चों के लिए शूज़, कैप्स, जो भी कर सकता है इनोवेशन। और डिपार्टमेंटल सेल्स आउटलेट्स बनाओ, सेंट्रल सिल्वर प्लांट्स वाइब्रेंट तरीके से लेके आओ और सेंटर बनाओ ताकि सरप्लस जनरेट हो। मतलब एक मॉल वगैरह में जैसे नहीं होता है कि एक जगह कोई कैंप लगा दो या प्लाजाज बना दो या शॉपिंग एग्जीबिशन सेंटर एग्जीबिशंस कर दो, मेले में नहीं होता वैसे कर दो, तो फेयर्स में कर दो। तो ये जो है सब करेंगे तो सेल होगी खादी प्लाजा सिटीज़ में। और ये भी कर सकते हो, सजेशन है कि हो स्कूल जो हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट जो डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट जो हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, उनमें खादी की क्लोथ को मैंडेटरी कर दो कुछ दिनों के लिए। जैसे संडे, मंडे, ट्यूसडे को खादी का पहन के आना है, ट्यूसडे एकदम से करोगे तो फिर दिक्कत आएगी, एक दिन आपको खादी का पहन के आना ही है, तो वो फिर वो खादी का बाय जरूर करेंगे। पर ये एक पैसिव थोड़ा मोटिवेशन हो गया, पैसिव थोड़ा ऑर्डर हो गया। इसके लिए खादी के लिए अवेयरनेस फैलाएं तो वो बहुत बढ़िया बात है कि लोग वॉलेंट्री जाके खरीदें। तो फिर भी सजेशन था। मार्केट टेक्निक्स भी सूटेबली अडॉप्ट करनी पड़ेगी। भाई अब ज़माना बदल रहा है, मार्केटिंग की टेक्निक्स बदल रही हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग आ रही है, तो खादी को भी अडॉप्ट करना पड़ेगा ना धीरे धीरे। एंट्री बैरियर्स रिमूव करो पहले तो, जो KVIC की जो मोनोपोली है ना उसको रिमूव करो, ताकि क्योंकि KVIC की मोनोपोली होने के बावजूद भी कुछ लोग KVIC के नाम पे प्रोडक्ट बना के सब्सिडी उठा के नकली प्रोडक्ट बना रहे हैं खादी के नाम पे। तो फ़ायदा भी तो कुछ होना इस चीज़ का, भाई मोनोपोली ले रखा है तो कुछ क्वालिटी भी ऐसा हो कि हाँ भाई कुछ पायरेसी भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो पहली बात तो मोनोपोली रिमूव करो, रेगुलेशन लाओ, और फिर उसके बाद प्राइवेट रिटेल स्टोर्स पे भी अवेलेबल करवाओ। एक्सपोर्ट भी अगर हो सकता है तो इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। अब प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट KVIC के इनिशिएटिव्स डिटेल में पढ़ेंगे।
कोई दिक्कत नहीं, डिटेल में पढ़ेंगे इस चीज़ को। आ, कुम्हारण शक्तिकरण प्रोग्राम, कुंभा कुम्हार शक्तिकरण programme for empowerment of potter community. जो पोटर कम्युनिटी नहीं होती, कुम्हार जिनको कहते हैं, जैसे राजस्थान में लोगों को कुम्हार कहते हैं, जो मटकियाँ बनाते हैं, पोट्री बनाते हैं। तो ये जो कुम्हार सशक्तिकरण प्रोग्राम है ये पोटर कम्युनिटी के लिए, उनके एम्पावरमेंट के लिए। अब 2018 में लॉन्च किया गया था इसे और काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। इसके अंदर बेसिकली होगा क्या, सपोर्ट देंगे हम पोटर्स को, KVIC training देगा कि होता क्या है। अभी आपने मटकी बनते हुए देखी है कभी? कभी मिट्टी से आपने चाकी देखी है, चाक देखा है कभी मटकी बनते हुए, जैसे घूमते घूमते मटकियाँ बनती है। तो अब हम लाएंगे इलेक्ट्रिक चाक, ठीक है। इसके जरिए हम इलेक्ट्रिक चाक बाट, बाट, बाकेंगे, बांटेंगे पोटर्स को, ताकि उनका प्रोडक्शन बढ़े। ट्रेनिंग देंगे उनको और साथ ही साथ उनकी जो पोट्रीज है उनको मेलों में, फेयर्स में, फेस्टिवल्स में, एग्जीबिशन सेंटर्स में आगे दिखाएंगे, ताकि इनका भी जो है प्रोडक्शन बढ़े, सेल हो। हनी मिशन, हनी मिशन की बात करें तो खादी KVIC ने आ, आ, हनी बी बॉक्सेस काफ़ी ज़्यादा बांटे हैं इसके अंदर। करीब करीब पिछले साल भर की बात करूँ, दो साल में वन लाख बी बॉक्सेस बांटे हैं KVIC ने। मतलब जिसमें मछली पा आ, जो बी का आ, जो बी बॉक्सेस नहीं होते जिसमें बी को पाला जाता है, एग्रीकल्चर उनका हो, मतलब एक जो बी का हनी का प्रोडक्शन किया जाता है, आपने कभी देखा होगा बी बॉक्सेस। तो फार्मर्स को बांटा गया पिछले दो साल में एक लाख बी बॉक्सेस, ताकि हनी का प्रोडक्शन बढ़े, फार्मर्स का इनकम हो। एपी कल्चर जिसको कहते हैं, मुझे वर्ड याद आ गया, एपी कल्चर इसको कहते हैं। तो बी कॉलोनीज भी बांटी, बी कॉलोनीज भी जो है डेवलप करने की कोशिश की गई। दो हज़ार सत्रह में वैसे लॉन्च हुआ था हनी मिशन, स्वीट रिवोल्यूशन के नाम से आया था। स्वीट रिवोल्यूशन वैसे 2016 में आया था, लेकिन हनी मिशन 2017 में आया था। दोनों साथ में जोड़ा गया, दोनों की एक्टिविटीज़ एसोसिएटेड है। और इस मिशन के जरिए दस हज़ार जॉब्स भी KVIC ने क्रिएट कर दी। तो एम्प्लॉयमेंट भी आप देख सकते हो किस तरीके से जनरेट कर रहा है, फैक्ट्स हैं पूरे। और फिर हनी का प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है और हनी की इंपॉर्टेंस भी वैसे बढ़ती जा रही है। Market development and market promotion and development assistant scheme, कुछ नहीं है इसके अंदर ना। बेसिकली क्या हो रहा है कि आ, ये है कि अब खादी का मार्केट थोड़ा बड़ा हो रहा है तो टेक्निक्स भी अडप्ट करनी पड़ेगी, नई नई कंपटीशन भी बढ़ रहा है। तो इसके लिए ना मार्केट प्रमोशन और डेवलपमेंट असिस्टेंस की स्कीम लेके आए। इसमें बहुत सारी स्कीम्स को एग्जैक्ट कर दिया, जिसमें आर्टिसंस को सब्सिडी देते या प्रोडक्शन जो यूनिट्स हैं उनको सब्सिडी दिया जाता, फाइनेंशियल असिस्टेंस की जो स्कीम्स होती हैं, इन सबको एक जगह कर दिया। और पूरी तरीके से जो मार्केट प्रमोशन और डेवलपमेंट असिस्टेंस से जुड़ी हुई सारी स्कीम्स हैं वो एक करके इस स्कीम के अंदर डाल दी। कुल मिला के प्रोडक्शन बढ़ाने की और प्रमोशन करने की मार्केटिंग टेक्निक्स अडप्ट, नई नई मार्केटिंग टेक्निक्स अडप्ट करने की स्कीम है ये। Khadi reform and development programme ये किस लिए है?
खादी आज की करंट मार्केट नीड्स को पूरी कर सके, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको अप्रूव किया था। सबसे बड़ी बात, इसको सपोर्ट मिल रहा है एडीबी से, Asian Development Bank. Asian Development Bank से इसको मिल रहा है खादी रिफॉर्म डेवलपमेंट प्रोग्राम को सपोर्ट। नाम याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूं कि करंट नीड्स के हिसाब से कैसे खादी काम कर रही है। जैसे KVIC ने हाल ही में प्लास्टिक का खतरा आप सबको पता है, मरीन इन्वायरमेंट के लिए, ह्यूमन ह्यूमंस के लिए, बायोडाइवर्सिटी के लिए, तो खादी ने हैंडमेड पेपर से अब प्लास्टिक, थोड़ा सा प्लास्टिक मिक्स करके, प्लास्टिक की क्वांटिटी को रिड्यूस करके हैंडमेड पेपर बनाने की कोशिश की इसके रिप्लान प्रोजेक्ट के अंदर। रिप्लान मतलब reducing plastic in nature. Question आ जाए रिप्लान प्रोजेक्ट किसका? KVIC का। क्या बनाया? हैंडमेड पेपर, प्लास्टिक मिक्स करके। देखो करंट नीड के हिसाब से खादी ने काम कर लिया और नेचुरल प्रोडक्ट्स पे काम कर रहा है ना, ऐसे काम करना चाहिए। और आ, आ, हम बात करते हैं अब प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम की, 2008 में आया था। कुछ नहीं है इसके अंदर, वैसे इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी KVIC है और KVIC खुद एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंदर आता है। तो पूछ ले कि इसकी मिनिस्ट्री कौन सी है? एमएसएमई। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर मतलब सारा पैसा फंडिंग कौन दे रहा है? Central government. Central sector scheme है, एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंदर आती है और इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है KVIC, जो खुद स्टेचुरी बॉडी है एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंदर। होता क्या इसके अंदर, नाम से पता चल रहा है, इंप्लॉयमेंट जनरेशन। इंप्लॉयमेंट जनरेट करेंगे कैसे? एंटरप्रेन्योर जो होते हैं गाँवों में, उनको शहरों में, गाँव में, उनको हम सब्सिडी देंगे कि इस 2008 से चल रही है कि उस सब्सिडी दिया जा रहा है कि आप इसके जरिए अपनी फैक्ट्रीज लगाओ, यूनिट्स लगाओ, हम आपको सब्सिडी देंगे, सपोर्ट करेंगे। तो एंटरप्रेन्योर्स के लिए स्कीम आई, इसको इंप्लीमेंट करने वाली एजेंसी KVIC है, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर। I hope आप सबको समझ आया होगा। लेक्चर ज़्यादा बड़ा बन गया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी कॉम्प्रहेंसिवली। धन्यवाद, गुड बाय। आप सब लोग ख्याल रखिए, स्टे सेफ, स्टे होम।